ओम शांति। आज 5 मई 2023 है। आज की साकार मुरली में बाबा ने यथार्थ श्रेष्ठ हैंडलिंग की बात की है। हम बच्चों को जो इतने कमज़ोर पतित हो चुके थे, जैसे बाबा कहते हैं अगर कोई बहुत मैला कपड़ा होता है उस पर अगर ज़ोर से मारा जाए, उसको अगर ज़ोर से पटका जाए तो वो फट जाता है। ऐसे बच्चों को भी बाबा कितना यथार्थ श्रेष्ठ हैंडलिंग के साथ साफ बना रहे हैं और उनसे सेवा भी करवा रहे हैं। तो यही विधि बाबा हमें भी सिखाते हैं। यही विधि आज बाबा हमें अव्यक्त इशारों में भी सिखा रहे हैं। तो क्या है बाबा की यथार्थ श्रेष्ठ हैंडलिंग जो हमें भी सीखकर औरों को प्रदान करनी है? आइए जानते हैं आज के बाबा के अव्यक्त इशारों से। आप क्षमा के सागर के बच्चे हो तो परवश आत्माओं को क्षमा दे दो। अपनी शुभ वृत्ति से ऐसा वायुमंडल बनाओ जो कोई भी आपके सामने आए वह कुछ न कुछ स्नेह ले, सहयोग ले, क्षमा का अनुभव करे, हिम्मत का, उमंग उत्साह का अनुभव करे। जैसे आज बाबा ने मुरली में भी कहा कि कुछ ना कुछ हमसे लेकर के जाए, यही आज बाबा हमें अव्यक्त इशारों में भी कह रहे हैं। कोई भी आत्मा आए, उस समय की आत्मा की स्थिति और हमारी श्रेष्ठ स्थिति के आधार पर कुछ न कुछ हम उस आत्मा को दें, भले स्नेह दे, सहयोग दे, उमंग दे, हिम्मत दे, कुछ भी दे। जाहिर सी बात है जो आत्मा लेने आ रही है वो परफेक्ट तो नहीं है, उसमें लेने का मार्जिन है, उसमें सुधार का मार्जिन है, तभी वो लेने वाले और हम देने वाले हैं। तो ऐसे में हमें क्षमा का सागर बनना है। लेने वाले की कमज़ोरी को ना देखे, है कमज़ोरी तभी वो लेने आई है, लेकिन अगर हम उसकी कमज़ोरी को देखकर अपना हाथ पीछे खींच लेते हैं तो ये हमारी कमज़ोरी है। अगर हम जो लेने आया है उससे पहले कुछ अपेक्षा रखते हैं तो इसका मतलब हम देने वाले नहीं हैं। तो आज बाबा ने हमें स्नेह, स्नेह का सागर, उसके साथ साथ क्षमा का सागर, ये स्मृति बाबा ने हमें दिलाई है।
पिछली उस आत्मा की हर बात को भुला करके आगे उस आत्मा को जो बनना है वो विजन जब हम रखेंगे तब उस आत्मा को वैसा बनाने के लिए हम उसे दे पाएंगे। ये है यथार्थ हैंडलिंग और श्रेष्ठ स्थिति से श्रेष्ठ हैंडलिंग। यही बाबा भी करते हैं हम बच्चों के लिए। हमारे वर्तमान को नहीं, लेकिन हमारे आदि मध्य अंत को देख करके जैसे हम पहले थे और फिर से बनने वाले हैं, वैसे ही हमें बाबा शिक्षा और शक्ति देते हैं। और यही हम मास्टर क्षमा के सागर भी करते चले। ओम शांति।